हाई हम आपको इट का एक स्पेशल यूज बताने लाए इट जिसका यूज हमके बद सेंटेंस को इंट्रोड्यूस करने के लिए करते हैं ऐसे इट को इंट्रॉड़क्टरी इट कहते हैं कि जनली कांग पुछाएं लाता है कोई अहाड सुनकर कोई आवाद सुनकर हम पुछते हैं कौन है या कौन था जबावाता है मैं हूं वे था यह है तुम थे वे थे कुछ बच्चे हैं ऐसे तो इन जो questions का अंसर होता है जनली हम उसे it से शुरू करते हैं उसी प्रकार जब हम बात करते हैं मोसम की या time की तो वो sentence भी it से ही बनते हैं परन्तु ऐसे it का अपना कोई word meaning नहीं होता यह किवाद sentence को introduce करते हैं इसलिए ऐसे it को introductory it करते हैं ऐसे sentences का जो structure होता है वो देखेगा सबसे पहले it आएगा फिर b का जो भी रूप होगा it similar है present है तो हम is लगाएगे past है वो जाएगा future की बात करेंगे विल भी आदेगा उसके पाद जो भी आप noun pronoun weather यान की मोसम या time की बात करते हैं वहरत दिया जाद है एक्जम्पल देखेगा मैं हूँ it is I और it is me देखें बोल्चाल की भासा में ये दोनों बोले जाते हैं लेकिन ग्रामर के हिसाब से देखा जाए तो बेटर आंसर इट वोज ही गोगा है नेक्स देखेगा आज धुंद वाला दिन है है तो प्रजेंट मोसम की बात है सेंटेंस इट से शुरूगा प्रजेंटेंस है इस लगेगा धुंद वाले दिन को फोगी क्याते है और आज टुडेंट इट इस फोगी टुडेंट आज भुंद वाला दिन नेक्स बहुत अंधेरा था देखें मोसम की बात है सेंटेंस इट से शुरूगा था तो मोज लग जाएगा और बहुत अंधेरे को वेरी डाक नेक्स देखेगा बहुत ठंड है फि नेक्स देखेगा आज बहुत गर्मी है फिर मोसम है सेंटेंस इट से शुरूगा है तो इस लग जाएगा बहुत गर्मी को बहुत है वेरी हो और आज है तो टुडेंट इट इस वेरी हो टुडेंट नेक्स देखेगा आज चांदी राथ है देखें मोसम की बात है इट से इस रख दाएगा चामी रात को कहते हैं मूनलीट नाइट और आज है तो टुड़े इस मूनलीट नाइट तुड़े नेक्स देटेगा कल अमावस्या की रात अमावस्या की रात समय है टाइम है इस से शुरू होगा और थी तो वोज आज आएगा इस दिर रात अमावस्या की रात को बोलते हैं नो मून नाइट तो कि उस दिर चांग नहीं निकलता है और कल को बोलते हैं यस्टेड़े इस नेक्स देखेगा आज पूर्णीमा की रात है टाइम है इस से सेंटेंज बनेगा और है तो इस रख जाएगा पूर्णीमा की आज जिस दिर रात चांग पूरा निकलता है तो फुल मून नाइट और आज तुड़े इस फुल मून नाइट तुड़े इस फुल मून नाइट तुड़े और लग बढ़ते लिए आता है अबाउट इट इस अबाउट फाइट और फाइट नेक्स अभी दस नहीं बज़े हैं देखिए अभी तक जो काम नहीं हुआ है उसे लास्ट में यट करते दिखाते हैं टाइम के मामले में स्पेसली इट इस नाट नहीं करते हैं कितने दस तो 10 और अभी तक नहीं है तो लास्ट में आजएगा येट इट इस नाट येट नेक्स साड़े साथ बज़े हैं साड़े साथ आदा घंटा उपर निकल गया है साथ बज़े और साथ पास्ट का टाइम हो गया है तो इट इस हाफ आदे घंटा के लिए हम हाफ का यूज करत आते हैं और कुछ समय बाकी हो तो उसे तू से दिखाते हैं तो साड़े साथ बज़े हैं को हम बोलेगे इट इस हाथ पास्ट सेवन नेक्स देखीगा सवा पांच बज़े हैं लेकिन टाइम की बात है सेंटेंस इट से सुरोगा और है प्रजेंट है तो इस लगेगा इट सबस्तं या कौने पांच की बाता तो पंद्रा मिनित की बाता है कि और पंद्रा मिननट एक घंप्रत फ़क्ता का बार करें 12 से और 15 में तो बाइसमां। नेक्स देखेगा तब ओने साथ बजे थे देखे पोने साथ में भी 15 मिन करते हैं quarter hour होता है तो quarter लेकिन ओने साथ का मदब 7 बजे की तरब घड़ी चाहिए तो quarter to 7 करेंगे तब पोने साथ बजे थे थे का मतब पास्टेंच से तो इट वो जा जाएगा और quarter to 7 और तब then it was quarter to 7 then next देखेगा तस बज़का पांच मिनट हुए पांच मिनट हुए का मतब पांच मिनट दस बजे से उपर निकल गए है तो इटी जा जाएगा five minute it is five minute past ten इसका मतब दस बज़के उपर निकल गए 10 बज़के वो पास्ट की इवेंट है दस बज़के वो पास्ट का टाइम था और आप पांच मिनट टूपर निकल गए है इटी इस five minutes past ten next देखेगा पांच बज़के में दस मिनट थे देखें दस मिनट थे तो इट वॉस 10 मिनट और बजने की तरफ घरी चल रही है पांच बज़के तरफ तो टू लगाके five तरी it was ten minutes to five next देखेगा पत्ज़की रितू थी मुस्म की बात है थी तो पास्ट it was it was और पत्ज़की रितू को बोलते हैं autumn season it was autumn season next देखेगा कल सुमार का दिन था time की बात है it was past month was क्या था Monday कर yesterday कल it was Monday yesterday आप उसे ये भी कह सकते हैं yesterday was Monday next देखे आज बादर चाय हुए है है तो it is बादर चाय होने को बोलते है cloudy आज है today it is cloudy today आज बादर चाय हुए next देखेगा कल रात बहुत सर्दी थी थी past की बात है it was और बहुत सर्दी थी तो very cold और कल रात है या पिछली रात है तो हम last night यूज़ कर ली it was very cold last night next देखेगा आज धुन्द वाला दिन नहीं है तो it is धुन्द वाला दिन नहीं है not sogy और आज today it is not sogy today next देखेगा कल मौसम सुहामना नहीं था देखे कल की बात चली है past tense है देखे कल की बात चली है past tense है तो it was सुहामना नहीं होना not pleasant और कल है तो yesterday it was not pleasant yesterday इसी को आप कह सकते हो मौसम को weather कहते है the weather was not pleasant yesterday मौसम को weather कहते है और खुस गुमाया सुहामना है तो pleasant the weather was not pleasant yesterday next देखेगा कल बुंदा बांदी हो रही थी देखे एक्शन है काम हो रहा था देखे बुंदा बांदी हो रही थी काम कंटीनू था past continuous आईगा इट से डीजली और कल की बाद चल रही है तो yesterday इट वोज डीजली यस्टरेड़ी नेक्स देखेगा आज मुस्राधार वर्सा हो रही है मुस्रा भार्या भारी वर्सा होने के लिए जनरली लोग रेंड है विली का यूज़ करते हैं और रहा है रही है तो प्रजेंट कोंट्रिवस इट इस बेक्टाम लोग रही है मुस्राधार नेक्स एड वर्सा अरे आज के लिए अमुधी ठोली है निकट है टोड्या वर्सा आजह प्रसा हो रही है तोस्टरिश्टस आज आपने इच से बनने वाले कुछ structures को देखा, sentences को देखा, आसा है weather और time से जुड़े ये sentences कैसे बनाने हैं, आपको सुनस आ गया होगा यदि घडी के द्वारा time बताना हो, तो घडी में क्या बजा है, इसके लिए इंदवास नियेगा, बाइदव हो चाहिए यदि आप किसी से कहें, आपकी घडी में क्या बजा है, या आपकी घडी में क्या समय हुआ है, तो आप बोलेगे, what is the time, buy your watch या ये बताएंगे कि मेरी घडी में पांच बजे हैं, पांच बजे हैं से आप बोलेगे, it is five और मेरी घडी में हैं, तो buy my watch तो students, इस वीडियो का आप बारवार देखें, और ज्यादा sentences बनाने की try करें, मुझे आसा है, बहुत जल्ब आप time और मौसम से जुड़े किसी भी sentence को इंगलिस में बोल पाएंगे, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इसे लाइक करें, अपने friends के साफ शेयर करें, ताकि वो भी इसका benefit उठा सके, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है, प्लीज सब्सक्राइब एक, योर सब्सक्रिप्शन, support and love motivate me, thank you.